ओम सिरी गनेश शाय नमदोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 जून बुद्वार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-कि चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपक रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब परें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेस के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेस के अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तो चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और प्रस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ इसाथ कोई अप्रतियासित आए या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आए का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुनता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तों रचनात्मक कारों किप्रती आज आपका रुजान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दे अपने रचनात्मक्ता से अपने घर को खोबसूरत बना सकते हैं अपने कार्य छमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कार्य छेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिशानिया बढ़ सकती है अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें अनावशक परिशानिय उत्पन हो सकती हैं साती साथ परिवारिक इस्तित्यां तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को कर अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता-पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें। ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई-बेहन, माता-पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें। यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंदरित करने का नहीं, बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है। बहुत से लोग आप से कई मांगे रख सकते हैं, इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा, बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं, आपको बेचेन करेगा, दोस्तो कारे भार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे, इसलिए किरोध की आज अधिकता रहेगी, नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें, आपके लिए अच्छा रहेगा, दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइट के शिरेनी वाली हैं, दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा, क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है, और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारात्मक रूप से आ सकता है, आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी, और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा, जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा, और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा, दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए ब करतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधित्ता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साती सात नौकरी करने वाले जातकों बनेंगे प्रोट क चैरी से सम बंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्ट हो सकती है सा्थी साथ जो लोग सरकारी जित्र में नौकरी करते हैं इन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तो समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आपको सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिये श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथि साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अवसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शाथ धन रहे दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्याओं उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवश्चक है जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहोनी को रोका जा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजा ना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत पर होने के बाद अपने श्रद्धा के अनुसार अपने शामर्थ के अनुसार हरी मूंग का दान भगवान श्री गनेश जी का एसमन करते हुए अवश्य करे जिया दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्द ही विशेश सुब फलो की प्राप्ती होगी और आपके समस्त कार रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का अश्रबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै श्री गनेश अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें होगी दोस्त क कर में जवस्त।